हेलो दोस्तों कैसे हैं आप उमीद करता हूँ आप अच्छे होंगे अपनी जिन्दे काम में कहीं न कहीं विजी होंगे तो दोस्तों आज इस वीडियो में में बात करने वाला हूं कि अगर आपकी कोई भी शिफ्ट की आइडी है या अगर आपकी पार्ट ताइम आइडी है cycle की個 idea hikayo!!! एक आईडी से दूसरी id में उसे चंज कैसे कर सकते है यानि कि पार्टॉब क्राइम से फुल टाइम में, फुल टाइम तरी की कीट करा ली है , उसमें कितना टाइम लगा एक शिफ्ट से दूसरी शिफ्ट में चंजना में कितना टाइम लगता है ? उसका हो जाता है नहीं होता है आपके फोन से होता है नहीं होता है उसके लिए ओफिस में जाना पड़ता है नहीं पड़ता है कितना टाइम लगता है बहुत सारे कोश्चन है जिनका जवाब मुझे इस वीडियो में दूंगा तो प्लिस वीडियो को आप कंट्यूनी वोच कीजिए तो चीजी है बिलेका करता हूं। जहां से सुईजी का अपडेट मिलता है मैं देखने के लिए उपर त्रिक्वर्न पे आपको तीन दिखाई रही हैं इस पर किल्क करेंगे। किलिक करने के बाद मैसेज सेंटर में जाएंगे और मैसेज सेंटर में जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूं कि मेरे पास मैंने अपलाई किया था पार्ट टाइम शिफ्ट के लिए अपसे एक हफता पहले और कम्पनी ने मेरी रिक्वेस्ट को उसको एकसेप्ट कर लिया आज से 4 दिन पहले और उसका मेरे पास मैसेज आया और उस मेसेज को मैं आपको किलियर लिदिखा सकता हूँ तो मेरे पास एक message भी है जो कि चार दिन पहला आया हुआ था Your shift change request is approved आप इसको देख सकते हैं इसको मैं open करूँगा open करने के बाद आप किलिए लिप पढ़ सकते हैं read कर सकते हैं Your shift change request is approved और नीचे लिखाओ अभी है Dear partner, this is to your inform that your shift change request has been approved and your shift is changed जैसे के मैंने एक हफ्ता पहले apply करा था shift change करने के लिए और company ने मेरी ये shift change कर दी जो की part time, sorry full time थी और full time से part time में change कर दी अब मैं आपको ये बदा देता हूँ आपको ये shift change करने मैंने करी कैसे है उसका क्या तरीका था उसके लिए यहां help में जाएंगे आप help में जाने के बाद यहां पर आप click करेंगे duty related issue fourth पर आप click करेंगे fourth पर click करने के बाद आप third option select करेंगे change shift and zone जब आप इसको select करेंगे apply for shift and zone इस पर click करेंगे आप नीचे और यहां पर आपको एरिया दिखाएगा जेखी मैंने 4 एरिया select कर रखे थे इसमें मैं मुझको दो एरिया में काम करना है east more west में तो मैं उपर के एरिया को छोड़के नीचे वाले unclick कर देता हूँ और नीचे आपको कुछ निकरना है जो next है इस पर click करना है next पर जब आप click करेंगे तो इसमें जैसे के मैंने select करा था part time के लिए 6 से 12 का time तो 6 से 12 का भी time select कर सकते हैं बहुत time दे रखे हैं इसमें part time में मैंने एक time इसमें ये भी दे रखा है शाम को आपका 6 बज़े से 6 बज़े से 10 बज़े तक PM का time 1-4 बज़े से 8 बज़े का भी time दे रखा है तो मैंने जैसे के मैं आपको बता देता हूं मैंने select करा था 6 बज़े से 12 बज़े तक का time और जब यह आप select करेंगे यहाँ से send request का आप click करेंगे तो यहाँ से आप company का एक्ज़ेटी एसाइन होता है यानि कि यहाँ पर आप नीचे देख रहा है कुछ time के बाद आपको जैसे के मैंने पहली वीडियो में बताया था एक G-form का link आएगा और link जब यहाँ आपर आजाएगा उस link पर आप click करेंगे तो आप पूरी detail उसमें link पर जाके fill करेंगे जैसे के मैं already G-form में बता चुका हूँ उसके लिए आप G-form वाली वीडियो देखिए व्लकुन यहाँ से आपका G-form open हो जाता है और वहाँ पर आप detail वगयर आपना fill करेंगे और fill करने के बाद एक हकता के time दर अंदर या एक हकते के बाद कुछ time जाता आ इसमें और आपकी shift change हो जाएगी definitely अगर change नहीं होती तो आप daily fill किजिए सुबा शाम फिल करिए और definitely आपकी shift change हो जाएगी तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ पर company कितना incentive देती है daily weekly monthly और आप monthly daily कितना कमा सकतो cycle की ID payment सारी बात उको next video में clear करने कोशिश करूँगा तो please next video में जरूर update रहेगा वीडियो थोड़ी पसंद आई है तो वीडियो को like किजिएगा चैनल पर नहीं है झाल